आलू की फसल पर NPK घुलनशील खाद का महत्व। NPK यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास का हमारी आलू की फसल पर क्या महत्व है। यदि किसान भाई NPK का सही अर्थ समझ जाएंगे तो यकीन मानिए कि उपज उत्पादन बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। और हमारे किसान भाइयों को जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आलू की फसल पर NPK घुलनशील खाद कब, कितनी मात्रा पर और कौन सी स्टेज पर कौन सी NPK घुलनशील खाद की आवश्यकता होती है। तो हम ईज़िली सरल शब्दों में, सरल भाषा में समझाने वाले हैं कि NPK घुलनशील खाद आलू की फसल पर कब और कितनी मात्रा पर देना चाहिए, जिससे हमारी आलू की फसल पर रिजल्ट दिखाना तुरंत चालू हो जाए और लंबे समय तक हमको रिजल्ट मिले। आप देख रहे हैं ADVANCE AGRICULTURE YouTube channel, मैं हूं आपका दोस्त शिव कुमार। चलिए शुरू करते हैं। एक प्लांट की ग्रोथ, विकास, बढ़वार के लिए सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिसमें से तीन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तीन पोषक तत्व जिसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। क्या होता है हमारे किसान भाई बुआई के समय नाइट्रोजन, फास्फोरस, NPK बारह बत्तीस सोलह या फिर डीएपी, यूरिया, एसएसपी का प्रयोग करते हैं। यदि हमारे आलू की फसल में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की कमी आ जाती है तो हम घुलनशील खाद के माध्यम से उसकी पूर्ति कर सकते हैं। NPK का फुल फॉर्म होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और आप जो इस वीडियो पर देख रहे हैं यह घुलनशील खाद होती है। वनस्पतिक अवस्था में यानी वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए हमको नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है, जबकि जब जड़ों का विकास हो रहा हो तो उस समय फास्फोरस की और जब कंद बन रहे हों तो उस समय पोटास की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। किसान भाइयों, नाइट्रोजन पत्ते को हरा करती है और फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा महत्व और योगदान रहता है नाइट्रोजन का, जबकि फास्फोरस जड़ों को मजबूत करता है और नई जड़ों का विकास करता है, तनों को मजबूती प्रदान करता है। जबकि पोटेशियम का जो वर्क होता है कंद के आकार में वृद्धि करना, कंद के चमक को बढ़ाना और पौधे की सेहत को सुरक्षात्मक बनाए रखना पोटेशियम का प्रमुख वर्क होता है। किसान भाइयों, आलू की फसल जैसे ही पैंतालीस से पचास दिन के आसपास की होती है तो उन्नीस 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 घुलनशील खाद पाँच सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए। जब आलू की फसल साठ से पैंसठ दिन की होती है तो जीरो बावन चौंतीस घुलनशील खाद सात सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से एक सौ पचास लीटर पानी में स्प्रे कर सकते हैं। या फिर आप जब आलू की फसल लगभग अस्सी से पचासी दिन की होती है तो मुख्य स्टेज पर आप NPK घुलनशील खाद जीरो जीरो पचास या फिर तेरह जीरो पैंतालीस एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं। हमारी आलू की फसल पर प्रमुख रूप से इन्हीं तीन NPK घुलनशील खाद का महत्व होता है, उन्नीस उन्नीस उन्नीस, जीरो बावन चौंतीस, तेरह जीरो पैंतालीस या फिर जीरो जीरो पचास। तो वनस्पतिक स्टेज में नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। जब कंद बन रहे होते हैं तो उस समय फास्फोरस की आवश्यकता होती है और मुख्य स्टेज पर पोटेशियम की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। किसान भाइयों, जो घुलनशील खाद आती है यह मार्केट में सबसे सस्ती और आसानी से हमको स्प्रे करने के बाद बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं। तो याद रखना है, हमने घुलनशील खाद के बारे में बात करी है जो मुख्य रूप से आप स्प्रे कर सकते हैं। हमने आपको क्वांटिटी बता दी और हमने timing भी आपको बता दिया, कब और कितनी मात्रा पर स्प्रे करना चाहिए, इसकी जानकारी आपको प्राप्त हो गई। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। धन्यवाद।